एक आदमी मेले में गुबारे बेच कर गुजर बसर करता था उसके पास लाल नीले पीले हरे और इसके अलाबा कई रंगों के गुबारे थे जब उसकी विक्री कम होने लगती तो वे हीलम गैसे भरा एक गुबारा हावा में उड़ा दिता बचे जब उस उड़ते गुबारे को देखते तो बैसा ही गुबारा पाने के लिए आतुर हो उड़ते बे उसके पास गुबारे खरीजने के लिए पहुँच जाते और उस आदमी की बिक्री फिर बढ़ने लगती उस आदमी की बिक्री जब भी घटी वह उसे बढ़ाने के लिए गुबारे उडाने का यही तरीका अपनाता एक दिन गुबारे बाले को मैसूस हुआ कि कोई उसके जैकेट को थीच रहा है उसने परट कर देखा तो हाँ एक बच्चा खड़ा था बच्चे ने उससे पूछा अगर आप हावा में किसी काले गुबारे को छोड़ें तो क्या वह भी उड़ेगा बच्चे के इस सवाल ने गुबारे बाले के मन को छू लिया बच्चे की ओर मुड़का उसने जवाब दिया बेटे गुबारा अपने रंग की वज़े से नहीं बलकि उसके अंदर भरी चीज की वज़े से उठता है हमारी जिंदगी में भी यही उसूर लागो होता है एहम चीज हमारी अंदरूनी शक्सियत है हमारी अंदरूनी शक्सियत की वज़े से हमारा जो नजरिया बनता है वही हमें उपर उठाता है हारवर्ड विश्विदाले के विलियम जेम्स का कहना है हमारे पीड़ी की सबसे बड़ी खोज यह है कि इनसान अपना नजरिया बदल कर अपनी जिन्दगी को बेहतर बना सकता है कि इनसान अपनी जिन्दगी को बेहतर बना सकता है